नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा विधानसभा क्षेत्र बरोदा में हुए 2020 में उपचुनाव की। तो फ्रेंड, बरोदा उपचुनाव से रिलेटेड 25 क्वेश्चन हैं। अगर Hssc exam में बरोदा चुनाव से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो वो इन 25 में से ही आ जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक देखिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। और फ्रेंड, इसकी pdf file आप हमारे Telegram Group से डाउनलोड कर सकते हैं और Telegram Group का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे Education guruji, वहाँ पे आपको ये pdf file मिल जाएगी। तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं। बरोदा विधानसभा उपचुनाव 2020 किसने जीता? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड, इसका आंसर आ जाएगा Induraj narwal. आंसर क्या हो गया? बी। इसको भोला भी कहते हैं। ठीक है, किसने जीत लिया? Induraj narwal ने। तो आंसर क्या आ गया? बी। हारे कौन है? yogeshwar datt. देखो 2019 में विधानसभा के चुनाव हुए थे जिसमें बरोदा से कौन हार गए थे? yogeshwar datt. अब 2020 में फिर से चुनाव हुए। ये क्यों हुए? क्योंकि यहाँ पर ना श्री krishan hooda विधायक थे, उनकी होगी मृत्यु। कब? अप्रैल 2020 में। इसलिए यहाँ पर दोबारा चुनाव हुए हैं जिनको कहा गया है बरोदा विधानसभा उपचुनाव। तो इस बार फिर बीजेपी की तरफ से कौन खड़े हुए? yogeshwar datt. वैसे तो बीजेपी और जेजेपी दोनों की तरफ से एक ही उम्मीदवार खड़ा हुआ था, वो कौन था? yogeshwar datt. लेकिन वो अब की बार फिर हार गए हैं। जीते कौन? कांग्रेस के Induraj narwal. तो यहाँ तक आ गया आपको समझ में। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। बरोदा विधानसभा उपचुनाव 2020 किस पार्टी ने जीता? ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड, ये जीता है कांग्रेस ने। आंसर क्या होगा? बी। यहाँ से ना कांग्रेस लगातार 3 बार जीत चुकी है, 2009 का, 14 का और 2019 का, और चौथी बार फिर जीत गई। कौन सा? 2020 का। तो लगातार कितनी बार जीत गई कांग्रेस? 4 बार। कहाँ से? बरोदा से। तो फ्रेंड, यहाँ तक आ गया आपको समझ में। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस के विधायक श्री krishan hooda का निर्धन होने के बाद ये सीट खाली हो गई थी। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, बरोदा से किस कांग्रेसी विधायक की मृत्यु हो गई? तो आंसर क्या आ जाएगा? श्री krishan hooda. जो श्री krishan hooda है ये यहाँ से तीसरी बार विधायक बने थे 2019 में, लेकिन 2020 में क्या हो गई इनकी मृत्यु, इसीलिए ये बरोदा की सीट खाली हो गई और इसी कारण यहाँ पर चुनाव कराए गए हैं 2020 में। ठीक है, देखो ये बता रखा मैंने, जो श्री krishan hooda हैं ये लगातार 3 बार विधायक बन चुके हैं, एक 2009 में, एक 14 में, एक 19 में। और बात करें बीजेपी की, बीजेपी बरोदा से एक भी बार नहीं जीती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और बात करें जो बरोदा हलका है ये 1966 से लेकर 2005 तक एससी यानी शेड्यूल कास्ट के लिए आरक्षित था, लेकिन 2009 में इसे ओपन कर दिया। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि बड़ौदा हलके की सीट का आरक्षण कब खत्म किया गया, तो आंसर क्या आ जाएगा 2009 में। तो 2009 के बाद यहाँ से कोई भी चुनाव लड़ सकता है। पहले क्या होता था, ये आरक्षित थी तो यहाँ पर सिर्फ एससी कैंडिडेट ही खड़ा हो सकता था। तो यहाँ तक आ गया आपको समझ में। अब देखते हैं अगला पॉइंट। पहली बार बड़ौदा में कब चुनाव हुए? उन्नीस सौ सतासठ में। तब यहाँ से कौन जीती थी? congress party. और congress party के कौन से विधायक जीते थे? रामधारी। तो पहली बार भी कांग्रेस जीती थी और अब की बार 2020 में भी कांग्रेस जीती है, ठीक है। और जब 2009 में बड़ौदा हलके की सीट ओपन कर दी गई थी, यानी आरक्षण खत्म कर दिया था, तब यहाँ से कौन जीते थे? श्री krishan hooda. देखो, एक तो सबसे पहले वाला जब चुनाव हुआ उन्नीस सौ सतासठ में, तब भी कांग्रेस जीती, ये आपको ध्यान में रखना। और अब के देख लेते हैं पिछले तीन, 2009 में जीती कांग्रेस, 14 में कांग्रेस और 2019 में भी कांग्रेस और 2020 में भी कांग्रेस। लगातार चार बारी से कांग्रेस जीत रही है। और इसमें से तीन बार कौन जीते हैं? श्री krishan hooda. कब कब? 2009, 2014 और 2019। और जो 2019 का चुनाव हुआ था उसमें yogeshwar datt कितने वोटों से हार गए थे? अड़तालीस सौ। और अब की बार फिर हार चुके हैं किससे? Induraj narwal से। यानी yogeshwar datt की ये कौन सी हार है? लगातार दूसरी। और ये मैंने आपको बता दी है बात। अब बात करते हैं बड़ौदा विधानसभा चुनाव 2020 की। इसमें ना चौदह उम्मीदवार खड़े हुए, चौदह, उनके नाम भी याद कर लेते हैं आपके लिए। वैसे तो वैसे तो मैंने चौदह के चौदह बता दिए हैं, ठीक है, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट कौन से हैं? ये पहले चार। वैसे तो पहले दो ही इंपॉर्टेंट हैं, yogeshwar datt और Induraj narwal, क्योंकि इन दोनों की टक्कर थी, लेकिन जीते कौन? Induraj narwal कांग्रेस के। ठीक है फ्रेंड, एग्जाम में आ जाएगा क्वेश्चन, yogeshwar datt कौन सी पार्टी से है? तो भाजपा से आ जाएगा, यानी बीजेपी। Induraj narwal कौन सी पार्टी से? कांग्रेस से। या फिर बड़ौदा चुनाव किसने जीता? Induraj narwal ने। या फिर कौन सी पार्टी ने जीता? तो आंसर आ जाएगा कांग्रेस। इसकी pdf file आप हमारे Telegram Group से डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram Group का नाम है Education guruji, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगला पॉइंट है, जो बड़ौदा उपचुनाव है यहाँ पर वोटिंग कब हुई, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। तो ये हुई तीन नवंबर को। और वोट कितने प्रतिशत पड़े? लगभग अड़सठ प्रतिशत। लेकिन एग्जाम में पूछा जा सकता है सिर्फ ये कि कब हुई, तो आंसर आ जाएगा तीन नवंबर, ठीक है। और उसके बाद इसमें मतदान केंद्र कितने थे? दो सौ अस्सी।
और वोट कितने मतदाताओं ने डाला? एक पॉइंट इक्यासी लाख। ठीक है, यहाँ तक आ गया आपको समझ में। अब बात आती है यहाँ से कौन सा उम्मीदवार जीता। कांग्रेस की तरफ से तो खड़े हुए Induraj narwal, इनेलो की तरफ से जोगिंदर मलिक और भाजपा की तरफ से yogeshwar datt. और हाँ, जो बड़ौदा उपचुनाव है इसमें सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए क्या कर दिया था, 500 मीटर तक धारा 144 लगा दी थी। यानी जो मतगणना केंद्र है उनसे 500 मीटर के दायरे में धारा 144 लगा दी थी। और जो बड़ौदा उपचुनाव है उसका रिजल्ट कब आया? 10 नवंबर को। यानी वोटों की गिनती कब हुई? 10 नवंबर को। और जीते कौन? अभी बताया था Induraj narwal. और yogeshwar datt दूसरी बार फिर से हार गए। जो बड़ौदा है ये कौन सी लोकसभा सीट में आता है? सोनीपत। ये भी आपको ध्यान में रखना है, कौन सी लोकसभा सीट में आता है बड़ौदा? सोनीपत। जो yogeshwar datt है इसको किसने खड़ा किया था? बीजेपी और जेजेपी ने। यानी इन दोनों का उम्मीदवार कौन था? yogeshwar datt, लेकिन ये हार गए। लास्ट क्वेश्चन है, जो बड़ौदा उपचुनाव है यहाँ पर वोटों की गिनती कितने चरणों में हुई? कितने चरणों में हुई? 20 चरणों में। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो फ्रेंड इसकी pdf file आप हमारे Telegram Group से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
और फ्रेंड अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड हमने एक Haryana gk की बुक तैयार कर रखी है, अगर आप उसे लेना चाहते हैं इसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।